नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज एक ऐसे टॉपिक पर हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं जो एकाएक अभी करंट अफेयर्स की न्यूज़ में बहुत ज़्यादा आ चुका है और संभावित है कि पीटी, मेंस, इंटरव्यू तीनों में इस पर क्वेश्चन बनेंगे। एक तो अपने नॉलेज के लिए भी और दूसरा एग्जाम पर्पज से अगर हम पढ़ रहे हैं उसके लिए भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। टॉपिक है विशेष राज्य का दर्जा, special category status of states. क्यों यह इंपॉर्टेंट आ गया है? क्योंकि लोकसभा चुनाव में अभी कुछ ऐसा समीकरण बन गया है कि कुछ राज्यों द्वारा कुछ विशेष मांग की जा रही है और उस विशेष मांग में एक ये है कि हमारे राज्य को भी आप विशेष राज्य का दर्जा दीजिए या special category status दीजिए। तो क्या है ये, क्यों ज़रूरी है, क्या इस पे क्या-क्या सवाल बनते हैं, इससे पीटी में क्या-क्या सवाल बनेंगे, मेंस में क्या-क्या सवाल बनेंगे, इंटरव्यू में क्या-क्या सवाल बनेंगे, मेंस का आंसर राइटिंग कैसे करेंगे इस क्वेश्चन पे, इस सभी चीज़ों पे डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि टॉपिक क्या है। तो सब टॉपिक समझने के लिए हमें चलना पड़ेगा इस स्लाइड पे कि एक फ़ोटो दिखाता हूँ मैं और इस फोटो से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। फोटो ये है कि दो आपको फोटोज हैं, इसमें एक में मैच चल रहा है और तीन बच्चे हैं। एक की हाइट बहुत कम है, उस एक दूसरे की हाइट उससे थोड़ी ज़्यादा है और तीसरा उससे लंबा है। तीनों को हमने इक्वल रिसोर्सेज दिया। रिसोर्सेज मतलब क्या होता है, सरकार ने तीनों को बराबर लंबाई का बेंच दिया या स्टूल दिया। अब इस बच्चे की हालत देखिए, इसको कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे कौन सा आपको डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, यहाँ आपको किया गया है equal distribution, equal distribution of resource, ठीक है, जो कि हमारा आर्टिकल 14 कहता है। आर्टिकल 14 संविधान का कहता है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। लेकिन दूसरे फोटो में देखिए, ये जो छोटा बच्चा है इसको दो बेंच दिया गया है, ये जो बीच का बच्चा है इसको एक बेंच दिया गया और जो बड़े वाले बच्चों को बेंच की आवश्यकता नहीं है, तब भी तीनों को मैच दिख रहा है। इसको हम लोग कहेंगे इक्विटेबल, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। अभी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है कि नीड बेस आपको सुविधाएं दी जाए। अगर आप किसी चीज़ में पिछड़े हुए हैं तो आपको ज़्यादा दिया जाए। जैसे एक घर का भी उदाहरण है कि घर में अगर आपके 10 रोटी बनती है और 5 लोग हैं तो अगर आप इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे सबको दो-दो रोटी दे देंगे, लेकिन उसमें एक एक साल का बच्चा है, एक 2 साल का बच्चा है और एक 40 वर्ष का बुजुर्ग है। अब जो 1 साल का बच्चा है उसको भी आप 2 रोटी खाने के लिए दे रहे हैं और 40 वर्ष का जो बुजुर्ग है उसको भी 2 रोटी दे रहे हैं। तो ये आपका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हर जगह फिट नहीं आता है। इसी को ओवरकम करने के लिए कुछ जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो कुछ राज्यों में विकास अच्छा हो रहा था और कुछ राज्यों में विकास जो गति थी बहुत कम थी। ये मैं आपको एक कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ, कॉन्सेप्ट ज़्यादा जरूरी है समझना किसी भी चीज़ के पीछे का बैकग्राउंड कि स्पेशल कैटेगरी स्टेट क्या है वो दो लाइन में समझाया जा सकता है, लेकिन क्यों इसकी आवश्यकता पड़ी ये आपके दिमाग में रहना चाहिए।
सरकार ने देखा कि भौगोलिक और सामाजिक आर्थिक चुनौतियों के कारण, ज्योग्राफिकल ज्योग्राफिकल कंस्ट्रेंट क्या होता है, किसी राज्य में सिर्फ पहाड़ ही पहाड़ है तो वहाँ आप सब्जी, गेहूँ, चावल नहीं उपजा सकते हैं, तो आपका ऐसी ही विकास की दर कमज़ोर हो गई। वहाँ आपको बिजली की सुविधा पहाड़ पे ले जाना बहुत कठिनाई है, पानी पहाड़ तक ले जाना बहुत कठिनाई है, तो कोई भी सामान को ले जाना तो वहाँ ऑलरेडी ऐसा है कि विकास कम होगा तो वहाँ कुछ ज़्यादा हमें करना पड़ेगा। सामाजिक आर्थिक का मतलब क्या होता है, आर्थिक पहले समझ लें कि उस जगह का जो रेवेन्यू है वो ऑलरेडी बहुत कम है, गरीब राज्य है, उसके पास पैसा ही नहीं है कि वो इंडस्ट्रियल ग्रोथ कर सके, वो सिर्फ एग्रीकल्चर बेस्ड है, तो उस पर भी हमें ज़रूरत है देने की। सामाजिक का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे पिछड़ी जनजाति के लोग बहुत ज़्यादा हैं, गरीब बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ पे हमें अतिरिक्त कुछ सुविधा देनी पड़ेगी कि बराबर है। इसी चीज़ को देखते हुए वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1969 में भारत में पांचवें वित्त आयोग, जिसके अध्यक्ष थे महावीर त्यागी, ठीक है, ने कुछ राज्यों को उनके विकास में सहायता करने के लिए आर्थिक और भौगोलिक नुकसान का सामना करने पर विकास को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए ये special category status का सिस्टम स्टार्ट किया। किसने स्टार्ट किया? 1969 में। पहला पीटी का सवाल जो एक बार UPSC में भी आ चुका है और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है स्टेट पीसीएस के लिए भी, कि संविधान के किस आर्टिकल में, अनुच्छेद में आपको special category status की चर्चा की गई है, विशेष से राज्य के दर्जा की चर्चा की गई है। आपका जवाब इसमें से जो लोग टाइप करके बताइए। अगर आपका जवाब कोई आर्टिकल है, आर्टिकल 14, 15 या 260, 270 कहना चाह रहे हैं, गलत है। संविधान के किसी भी आर्टिकल में इसकी चर्चा नहीं की गई है। ये वित्त आयोग के जो रिकमेंडेशन होती है, सुझाव होते हैं, उसके द्वारा इसको ला, सामने लाया गया। कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। संविधान में विशेष श्रेणी का दर्जा प्रदान करने का प्रावधान नहीं है, ठीक है। ये बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिएगा, ये क्वेश्चन अगर आता है तो इसमें फंसना नहीं है, ठीक है। क्या होता है विशेष राज्य का दर्जा? विशेष राज्य का दर्जा मैंने बता दिया आपको क्या होता है, उसमें आप समझ चुके हैं कि अगर भौगोलिक ज्योग्राफिकल हो या इकोनॉमिकल हो या सोशल सोशल कोई भी हो तो उसके लिए किया जाता है। इसके लिए एक कमेटी बनाई गई थी, गाडगिल कमेटी, और उन्होंने ये पांच क्राइटेरिया बताया कि इन पांच क्राइटेरिया में अगर कोई भी राज्य आता है तो उसको हम लोग इस विशेष राज्य का दर्जा दे सकते हैं। इसको आप याद कर लीजिए, पहाड़ी इलाका या माउंटेन या टेरेंस हो, ठीक है, माउंटेन, ठीक है, माउंटेन से कम जनसंख्या घनत्व, पॉपुलेशन डेंसिटी। पॉपुलेशन डेंसिटी अगर जिनको नहीं पता है मैं एक लाइन में समझा देता हूं। पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब क्या होता है, ये एक क्षेत्र है, ठीक है, और ये एक दूसरा क्षेत्र है, दोनों का समझ लीजिए एरिया जो है वो 100 मान के चलते हैं, स्क्वायर फीट जो भी है। यहाँ पे आपको आदमी भरा हुआ है, ठीक है, यहाँ आपको 100 आदमी है 100 स्क्वायर फीट में, यहाँ आपको 100 स्क्वायर फीट में 10 आदमी है, तो पॉपुलेशन डेंसिटी क्या आएगी इसकी? इसकी पॉपुलेशन डेंसिटी जब आएगी तो इसमें आएगा कि पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि जितना क्षेत्र है उसमें 100 लोग रह रहे हैं और यहाँ उतने ही क्षेत्र में 10 लोग रह रहे हैं, तो जनसंख्या का घनत्व कहाँ ज़्यादा है और कहाँ कम है ये आप यहाँ से समझ सकते हैं, ठीक है। जहाँ उतने ही क्षेत्र में बहुत ज़्यादा लोग रह रहे हैं, जैसे कि दिल्ली है, बिहार है, यहाँ का जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है, और कुछ ऐसे पहाड़ी क्षेत्र हैं जहाँ जनसंख्या घनत्व बहुत कम है, तो वहाँ का पॉपुलेशन डेंसिटी कम हुआ, ठीक है, यह समझ गए। तो कम जनसंख्या घनत्व हो या जनजातीय जनसंख्या का बड़ा हिस्सा हो, जो आपको जनजातीय जनसंख्या जो मैंने आपको बताया कि सोशल जो है ऊपर लिखा हुआ था, सामाजिक, जो इसी कारण से, क्यों? क्योंकि जनजातीय जनसंख्या ऐसा माना गया है कि थोड़ा ये लोग पिछड़े हुए हैं आज के जैसे टेक्नोलॉजी में, एजुकेशन में, हेल्थ में, तो वहाँ अगर ज़्यादा हिस्सा है उनका तो उनको अलग से कुछ सुविधा देनी पड़ेगी कि वो हमारे समांतर आ सकें, इक्वल आ सके, ठीक है। पड़ोसी देश के साथ सीमा, मतलब इंटरनेशनल जहाँ बॉर्डर होगा वहाँ हमेशा कुछ ना कुछ बॉर्डर डिस्प्यूट चलता रहेगा, मिलिट्री रहेगी, तो वहाँ विकास थोड़ा सा अफेक्ट होता है, ठीक है। आर्थिक तथा आधारभूत संरचना में पिछड़ापन। आधारभूत संरचना का मतलब क्या होता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर, जहाँ पे पुल नहीं है बहुत ज़्यादा, जहाँ बिल्डिंग्स नहीं है, जहाँ स्कूल नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है, वहाँ पे हम लोग अगर उनको कुछ एक्स्ट्रा फैसिलिटी देंगे तो अच्छा होगा। और राज्य के वित्त में ये आपका जो है योगदान बहुत जीरो हो राज्य के वित्त में, मतलब उनका जो अपना फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है वो बहुत कम है, अपना जो जो उनकी अपनी कमाई है टैक्स और रेवेन्यू से बहुत ज़्यादा लो है, ठीक है। तो ये पांच क्राइटेरिया में अगर कोई आता है तो उनको हम लोग स्पेशल कैटेगरी का दे सकते हैं। तो ये कब 1969 में आया था, तो 1969 में आपको सबसे पहले जम्मू कश्मीर, असम और नागालैंड तीन राज्यों को ये दिया गया सुविधा, ठीक है। और इसके बाद जब देखेंगे आप, एक असम का मैंने डॉक्यूमेंट्री देखा था, उसमें जब विशेष राज्य का दर्जा दिया गया तो इनकी जीडीपी जो है वो लगभग 30 टू 40 परसेंट जंप मिला, मतलब देखिए फ़ायदा होता है, ठीक है। ये तो किसी भी राज्य को अगर हम लोग जो बैकवर्ड है, जो पिछड़ा हुआ है, उसको अगर हम कुछ एक्स्ट्रा देंगे तो उनको फ़ायदा होगा। वर्तमान में तेलंगाना सहित 11 राज्यों को विशेष दर्जा मिला हुआ है। कौन-कौन से राज्य हैं? असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड और तेलंगाना, ठीक है। सभी राज्यों को अलग-अलग कारणों से विशेष श्रेणी का राज्य का दर्जा दिया गया है। आगे चलते हैं, ये मैप है, इसमें एक तेलंगाना यहाँ हमारा छूटा हुआ है, तेलंगाना को भी अगर आप ऐड कर लेंगे, यहाँ तेलंगाना है। विशेष राज्य के लिए क्यों सब लोग पीछे पड़े हैं, क्या है विशेष राज्य से क्या-क्या फ़ायदा होगा, तो फ़ायदा समझ लेते हैं। सबसे पहले जो कुछ टैक्सेज हैं उसमें आपको बहुत ज़्यादा रियायत मिलता है, कंसेशन मिलता है, जैसे कि एक्साइज ड्यूटी, Custom duty, corporation tax, income tax, इन पे बहुत ज़्यादा आपको रिलैक्सेशन मिलता है। दूसरा है जो सेंटर स्कीम्स होती हैं, केंद्र सरकार द्वारा कई स्कीम लाई जाती है, उन स्कीम पे 90% ग्रांट मिलेगा। ग्रांट क्या होता है? अनुदान बोलते हैं, जिसको आपको पैसा वापस नहीं करना होता। आप अपने दोस्त से दो तरीके से पैसा ले सकते हैं, या तो आप उससे लोन लेंगे जिसको ऋण कहते हैं, या ग्रांट लेंगे। ग्रांट जब लेंगे तो जैसे आपके पिताजी आपको कुछ पैसा देते हैं, वो आपको ग्रांट दे दिए, वो आपको वापस नहीं करना है। और आप अपने मित्र से कुछ पैसा लेते हैं, वो आप ऋण लेते हैं, लोन लेते हैं, जो आपकी वापस करना है, ठीक है। तो यहाँ 90% उनको ग्रांट मिलता है और जो बचा हुआ 10% है वो भी उनको बिना ब्याज के, बिना इंटरेस्ट के उनको पैसा मिलता है कि भैया ये 10% जो आपको मिल रहा है इसमें कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन बाकी जो राज्य हैं उनको 60 से 70% जो हिस्सा मिलता है वो ऋण के तौर पर मिलता है, मतलब उनको इस पैसे को इंटरेस्ट देना पड़ता है और वापस करना पड़ता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये इतना बड़ा आपको कंसेशन मिल गया। दूसरा क्या होता है कि अगर साल के एंड में आपके पास कुछ पैसा बच गया, आपको केंद्र सरकार ने दिया 100 रुपया खर्च करने के लिए, ईयर एंड पे जो आपका ईयर एंड 31 मार्च को होता है, उस दिन अगर आपके पास 10 रुपया बचा रह गया तो अन्य राज्यों का वो पैसा वापस चला जाता है। लेकिन विशेष राज्य का जिनको दर्जा मिला हुआ है उनको अगले साल मान लीजिए 100 रुपया फिर मिला तो उनको 110 रुपया हो जाएगा, उनसे ये पैसा वापस नहीं लिया जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कंसेशन हो गया। तो तीन बड़े कंसेशन हैं। चौथा जो है, जो बजट, जो भी बजट बनता है उसका 30% हिस्सा, 30% हिस्सा शुरू में निकाल लिया जाता है जो कि विशेष राज्यों को दिया जाता है। तो ये भी बहुत बड़ा चीज़ है, ठीक है। अब कई राज्य इसके लिए मांग कर रहे हैं, भैया हर कोई तो चाहता है कि हम लोग इसको जरूर मिल जाए। तो बिहार हो गया, andhra pradesh हो गया, राजस्थान हो गया, गोवा हो गया, उड़ीसा हो गया, ये सब लोग मांग कर रहे हैं कि हमें दिया जाए, तो क्यों नहीं दिया जा रहा है ये समझिए। 14वें वित्त आयोग ने मना कर दिया कि अब इसके आगे हम लोग विशेष राज्य का दर्जा नहीं देंगे, ये प्रावधान खत्म किया जा रहा है। और अभी के फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं उन्होंने भी इस बात को कहा कि नहीं दिया सकता। तो क्या विशेष राज्य का दर्जा मिलना अब संभव है? हाँ, जरूर संभव है। क्यों? क्योंकि कोई भी नियम अगर बनता है उसके बाद टूटता है तो फिर बन सकता है। एक विशेष कमेटी बना के उसकी रिकमेंडेशन पे विशेष राज्य का दर्जा दिया जा सकता है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि इसको बंद कर दिया गया परमानेंटली। तो पीटी के क्वेश्चन में आपको बता दूं क्या-क्या बनेगा कि संविधान में क्या प्रावधान है इसके लिए, ये जो 5 कंडीशन दिया गया है ये 5 कंडीशन आपको याद रहना चाहिए। यही पीटी का आपको दूसरा क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, इस 5 कंडीशन को आपको हमेशा याद रखना है। तीसरा आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें कि किन किन राज्यों को मिला हुआ है, अगर स्टेटमेंट में पूछ देता है तो ये 11 राज्य हैं। फिर जो मेंस का क्वेश्चन बनता है, मेंस का क्वेश्चन अगर बीपीएससी अगर आप दे रहे हैं तो यही क्वेश्चन आएगा, क्या बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए? सवाल ये रहेगा। अब ये बहुत ही जुडिशियल सवाल है, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। तो आपका इंट्रोडक्शन इसमें क्या होगा, जो लोग वीडियो देख रहे हैं उसको पॉज कर दें, एक बार अपने आंसर राइटिंग कर लें, फिर अगला जो मैं इसके बाद बताने वाला हूँ कि मेंस का आंसर कैसे लिखेंगे इस क्वेश्चन पे, वो उसके बाद देखेंगे, ठीक है। ऐसे कंटिन्यूटी में मैं बता रहा हूँ कि विशेष राज्य का दर्जा बिहार को मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। तो इसका इंट्रोडक्शन आपको ऐसा लिखना है कि एक इम्पैक्ट पड़े उस जो कॉपी चेक कर रहा है कि भाई इसका आंसर मुझे पढ़ना पड़ेगा कि कुछ विशेष मुझे मिलने वाला है। तो सबसे पहले आप लिखिएगा कि होगा इसका इंट्रोडक्शन में सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो आपको लिखना है, इक्वल और इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन को समझाना है। वो अपनी भाषा में आप कैसे समझाएंगे कि उसमें आप एक एग्जाम्पल देंगे कि कभी-कभी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन से समाज में आ, कुछ राज्यों कुछ जगह ग्रोथ होता है, कुछ जगह ग्रोथ नहीं होता है। मैं एक समरी बता रहा हूँ और उसको आप अपनी भाषा में लिख लीजिएगा, और कि रोटी वाले एग्जाम्पल समझा सकते हैं या इस पिक्टोरियल व्यू से समझा सकते हैं आप कि उसमें आपका इंट्रोडक्शन बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगा। उसके बाद जो बॉडी लिखेंगे, बॉडी में आप पूरा समझाएंगे कि क्या है विशेष राज्य का दर्जा, ठीक है, उसकी उत्पत्ति कैसे हुई, कहाँ कहाँ पे उसको मिलना चाहिए, क्या क्राइटेरिया है, किन किन राज्यों को मिला हुआ है, ठीक है। भारत का नक्शा बना के भी आप दिखाएंगे क्योंकि कहाँ कहाँ मिला हुआ है, क्या फ़ायदा होता है जो हमने इसमें लिखा है वो, और कंक्लूजन जो होगा मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए उसमें आप डिटेल बताएंगे कि बिहार जो है वो सामाजिक दृष्टिकोण पे बहुत पिछड़ा हुआ है, ठीक है, और पड़ोसी देश के साथ जैसे नेपाल के साथ हमारा बाउंड्री भी है। अभी जो कास्ट सेंसस हुआ है उसमें एक तिहाई बिहार के लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है रघुराजन कमेटी की जो रिपोर्ट है 2013 की, उसमें ये क्लियरली बताया गया है कि बिहार जो है लीस्ट डेवलप स्टेट वाली कैटेगरी में आता है और बिहार को अतिरिक्त सुविधाएं मिलनी चाहिए कि बिहार अन्य राज्यों के बराबर हो सके। तीसरा लिखिएगा कि विभाजन के बाद से जितना मिनरल है वो झारखंड में जा चुका है। चौथा लिखिएगा कि जो नॉर्थ बिहार है उसमें बाढ़ आता है, साउथ बिहार में सुखाड़ आता है, फ्लड और ड्रॉट कंडीशन बनी रहती है, जिसके कारण से बिहार का जो डेवलपमेंट है वो अफेक्टेड हो रहा है, इसलिए बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना उचित होगा, ठीक है, ये उचित होगा लिखिएगा, मिल, मिलना आप जजमेंट नहीं दीजिएगा, मिलना उचित होगा ये आप लिखिएगा। तो एक आंसर इस पर लिख के जो हमारे Telegram ग्रुप पे आप शेयर कीजिएगा और संभवतः मैं ही उसको चेक करके आपको फीडबैक दूंगा। चलिए तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।